आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि Spice Money की यूजर आईडी और पासवर्ड बिनने के बाद इसे फर्स लॉग इन कैसे किया जाता है साथी साथ मैं ये भी बताने वाला हूँ अगर आप किसी भी मुवाइल की रिचार्ज करते हैं तो उस पे कितना कमिशन मिलता ह आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि Spice Money से आप किन किन सर्विस को आप कस्तमर को प्रवाइड करके आप कितना डेंफिट कमा सकते हैं और आपको कितने ट्रांजेक्शन पे कितना कमिशन मिल सकता है तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं और हम आपको लाइड दिखाते हैं यहाँ पर हम आईडिय और पासवर्ट डाल लेंगे उसके बाद हम लॉग इन करेंगे लॉग इन करते ही हमारे मुबाइल नंबर पर एक OTP जाएगा और जो कि यहाँ पर अपने आप वरिफाई हो जाएगा यहाँ पर हमारा एकाउंट वरिफाई हो गया है अब हम यहाँ पर प्रोसिट करेंगे यहाँ पर आपको RBL EKYC का option मिलेगा इसे आप skip कर देंगे यह कोई important नहीं है इसके बाद यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हो कि इसमें क्या-क्या सर्विस है सबसे पहले तो आप mobile recharge यहाँ पर एक सर्विस है जिस पर mobile recharge पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप mobile number इंटर करेंगे यहाँ से operator सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इंटर amount डालेंगे जितने का आपको recharge करना है उसके बाद आप recharge now पर क्लिक कर देंगे तो आपका recharge हो जाएगा no more पर आप क्लिक करके आप यहाँ से यहाँ इसका plan देख सकते हैं जिसमें आपको जियो और एयर तिल का जब आप recharge करते हैं तो आपको 0.50% commission मिलेगा उसके साथ साथ अगर आप किसी और का करते हैं तो आपको 0.75% मिलेगा और अगर आप 200 रुपे से अधिक का recharge करते हैं तो आपको 2.00% का आपको commission मिलेगा इसके साथ साथ ही अगर आप DTH का recharge करते हैं तो 1.5% आपको cashback मिलेगा अगर आप किसी को पैसे भेजना चाहते हैं तो आप spice money DMT पर क्लिक करके आप पैसे भेज सकते हैं अगर आप spice money ATM से अगर पैसा निकालना चाहते हैं तो आप spice money ATM का use कर सकते हैं इसके करके बाद EPS का settlement करके भी आप निकाल सकते हैं यहां से आप चाहें तो balance की inquiry कर सकते हैं balance inquiry पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने mantra FS100 Morpho इन सभी तरह की device आजाएगी तो इसके लिए आपको एक finger device की जरूद पड़ेगी कि मेरे पास यहां पर एक device है जो की MFS100 है चलिए हम इसे connect करा लेते हैं यहां से हमने connect करा लिया है और connect करनाने के बाद यहां पर mantra FS पर click करेंगे click करने के बाद यहां पर आप कई options आया है जैसे withdrawal, mini statement, balance inquiry, deposit यानि आप deposit करना चाहते हैं तो deposit कर सकते हैं, withdrawal करना चाहते हैं तो यहीं से कर सकते हैं अगर किसी account का mini statement निकालना चाहते हैं तो आप यहीं से निकाल सकते हैं तो यहाँ पे आज जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे प्लान आ जाएगा यहाँ प्लान A है और यहाँ प्लान B प्लान C इस तरह से कई प्लान दिये गए हैं प्लान A में क्या है जब आप 1 रुपे से 199 रुपे को आप कहीं send करते हैं तो यहाँ पर आपको 1 रुपे भी नहीं मिलेंगे इसके साथ अगर 200 से 999 रुपे भेश्टे हैं तो आपको 50 पैसे मिलेंगे अगर 1000 से आप 1500 तक भेश्टे हैं तो उस पर आपको 1 रुपे का commission मिलेगा और अगर 1500 से लेकर आप 2000 रुपे तक भेश्टे हैं तो 3 रुपे का आपको commission मिलेगा इसके साथ साथ ही असे बहुत सारे plans दिये गए हैं जिसमें आपको 8000 से 10,000 तक आप पैसे किसी को send करते हैं तो आपको 10 रुपे का commission मिलेगा अपने किसी भी bank के आपको balance की inquiry लेनी है तो यहाँ पर आप क्या करेंगे सबसे पहले view all banks कर लेंगे यहाँ से आपको screen पर कोई भी दिखता है तो आप यहाँ से select कर लेंगे यहाँ पर आप अपना अधार number fill कर लेंगे और यहाँ पर अपना mobile number fill कर लेंगे और bank तो आपने पहले ही select कर लिया है तो यहाँ पर आप scan to check balance पर आप जब click करेंगे तो आपकी device यहाँ पर on हो जाएगी यहाँ पर आप fingerprint रखेंगे तो fingerprint रखते ही पहले working करेगा और आपके सामने आपके जो भी account में जितने भी balance है वो आपको show कर देंगे अगर आप चाहें तो अपने balance को आप यहाँ से send SMS कर देंगे तो आपके mobile number पर send हो जाएगा इसके साथ साथ ही अगर आप print करना चाहें तो यह print भी हो जाएगा इसके साथ साथ ही spice bunny में और क्या क्या service मिलती है चलिए हम आपको बता देते हैं यहाँ पर चाहें तो आप mini statement शेक करना चाहें तो कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर एमपॉस मसीन पर आप क्लिक करके एमपॉस की द्वारा आप पैसे निकाल सकते हैं इसके साथ साथ सी LIC में आप यहाँ पर जो भी आपको premium भरना होता है तो आप spice bunny के द्वारा आप इसमें भर सकते हैं यहाँ से आप चाहें तो आप फ्लाइट पर क्लिक करके आप फ्लाइट बुक कर सकते हैं होटल पर क्लिक करके आप होटल भी बुक कर सकते हैं अपलाई pen card पे क्लिक करके आप pen card के लिए भी apply कर सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि UTI से pen बनाने के लिए यह service open हो चुकी है इसके साथ साथ ही आप electricity की bill यहाँ पे mobile का recharge यहाँ पे DTH का recharge और यहाँ से आप gas की refill भी book करा सकते हैं water का bill, landline, broadband यहाँ से आप LPG भी एक book कर सकते हैं यह से आप fast tech के लिए recharge कर सकते हैं history पे click करके आप इसकी history देख सकते हैं जो भी आपने यहाँ पे transaction किया है wallet में किया है या APS या DMT या recharge किया हुआ है तो recharge पे click करके आप recharge भी देख सकते हैं earnings पे click करके आप अपनी earnings देख सकते हैं यहाँ पे earnings आपको show कर देगी एक daily की earnings है weekly की earnings है and monthly की earnings है more पे click करके आप यहाँ से setting कर सकते हैं contact us कर सकते हैं यानी कि आप customer का support लेना है तो आप contact कर सकते हैं यहाँ से आप चाहें तो अपना certificate भी spice money के तरफ से जो provide किया जाता है वो आप यहाँ से download कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर add money पर click करके आप अपने spice money के wallet में आप जितना amount चाहते हैं add करना आप यहाँ से add कर सकते हैं इसके लिए आपको enter amount करना होगा उसके बाद आप चाहे तो UPI से कर सकते हैं या other payment method पर आप देख सकते हैं यह सारे payment method हैं जहां से आप इसका use करके आप अपने spice money wallet में आप balance डाल सकते हैं अगर by the way कभी आपके spice money में आपका fingerprint scanner काम नहीं कर रहा है तो आप इसके लिए आप mantra device activate कर लेंगे description में link दे दिया है जब आप उस पे click करेंगे तो आप play store से mantra RD service को download कर लेंगे और जब आप इस पे connect कराएंगे तो यहाँ पे दो options internet service पहले से green हो जाएगी और management service reachable यह भी green हो जाएगा है इसके बाद हम fingerprint device को हम यहाँ connect करा लेते हैं connect कराने के बाद हम इसे यहाँ से connect कराएंगे connect कराने के बाद कुछ इस तरह का message आएगा हम इसे यहाँ पे okay कर देंगे ओके कराने के बाद यह ओके हो चुका है डिवाइस कनेक्ट हो चुकी है और कैप्चर टेस्ट पे जब हम क्लिक करेंगे तो आपके सामने यह लाइट जल चुकी है फिंगर स्कैनर की और यहां पे जब हम रखेंगे फिंगर तो यह हमारा फिंगर स्कैन हो जाएगा तो इस तरह से आपने अपनी finger device भी activate कर ली है और अब easily आप कुछ भी Spiceman में आप चेक करना चाहते हैं तो वो आसानी से चेक कर सकते हैं